हेलो फ्रेंट्स इस्टूरेंट सक्सेस पॉइंट में आपका सवागत है और आज इस वीडियो में हम एल एल बी थर्ड सेमिस्टर के सब्जेक्ट पब्लिक इंटरनेशनल लौ जिसका कोड है के 3002 के कोशन पेपर को देखेंगे फ्रेंट यह 100 नमबर का है तीन आर्स में आपको कम्प्लीट करना है तो पहला आए फ्रेंट इसमें सेक्शन ए जिसमें आपको एनी टू कोशन अटेम्ट करने हैं दस मार्क्स के हैं तो पहला कोशन है डिफाइन असाइलम आश्रे को परिभाशित कीजे राइट शोट नॉट ओन ईईजेड अपवर्जित आर्थिक छेतर पर संशिप्थ टिपनी लिखिए थर्ड है वाट इस एनिमी केरेक्टर शत्रू रूपता क्या है फूर्थ है राइट शोट नॉट ओन कॉंटिनेंटल शेल्फ महादीपिय समंदर तल पर संशिप्थ टिपनी लिखिए फिफ्थ कोशन है वाट इस एक्स्राडिक्शन परतिया प्रग क्या होता है अब नेक्स आता है आपका सेक्शन बी इसमें आपको एनी वन कोशन अटेंप्ट करना है जो कि बीक्स मार्क्स का है पहला है हूँ आर डिप्लोमेटिक एजेंट्स एक्स्प्लेइन राजनाइक प्रतिनिधी कौन होते हैं इस पस्ट कीजिए फिर नेक्स है डिसकस्ट दा सूर्स ओफ इंटरनेशन लो अंतरास्य के बीवादों को तैक करने के लिए तो पीड़क तरीके का वर्निंट कीजिए इसक्शन के पांच में से कोई दो कोशन करने है और हर कोशन ढब करने justified कोम एक जाता है डिफाइन इंटरनेशनल ट्रेटीज एंड एक्स्प्लेइन दा वैरियस काइंड आफ ट्रेटीज अंतर रास्ट्य संधी को परिभाशित करें और विभिन प्रिकार की संधियों का वर्णन कीजे नेश्ट कोशन आ जाता है वाट इस दा मीनिंग ओफ रिकोगनाइज़ेशन स्टेट डिसकर्स दा मोड ओफ रिकोगनाइज़ेशन राज की मानिता का आर्थ क्या है मानिता के विभिन भेदों का वर्णन कीजें क्वेल कोशन आ जाता है डिसकर्स दा पैसिफिक मीन्स ऑफ सेटलमेंट ऑफ इंटरनेशन डिस्प्यूट अंतर रास्टी विवादों के शांधी पूर्ण निप्टारे के तरीके की विवेशना कीजें नेक्स्ट कोशन आ जाता है और आखरी कोशन है राइट शोर्ट नॉट ऑन दा फॉलएंग फर्स्ट है फ्रीडम ऑफ हाई सीज सेकेंड है कॉंसेप्ट ऑफ न्यूट्रैलिटी निमिल लिखित पर डिपने लिखिए खुले समंदर के सुतंतरता टटस्ता की अवधार ना तो यह कोशन थे आपके फ्रेंड्स